तो आज हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं हमारा न्यू वाला टैंक सेटअप, जो कि है 9 इंच बाय 1.5 फीट। ये साइज का टैंक हम आज सेटअप करने जा रहे हैं। आज हम प्लांट्स उसमें लगा देंगे, driftwood लगा देंगे और Sand से उसे भर देंगे। इन शॉर्ट हम उसे aquascape कर देंगे। तो ये है वो टैंक, जैसे कि लास्ट टाइम हमने एलईडी वाला वीडियो और driftwood वाला वीडियो बनाया था, तो वही ये driftwood और एलईडी यहाँ पे रखी हुई है। तो इसके अलावा हमारे पास कुछ और चीजें हैं जो मैंने बाय करके लाई है और कुछ ऐसे ही जंगल से लिया है, तो मैं आपको वो सब बता देता हूँ। तो ये है वो Sand, ये वाली 1 केजी, ये वाली 2 केजी और ये वाली भी 1 केजी। तो ये पूरी 4 केजी Sand है मेरे पास। तो मैंने इसे खरीद लिया था क्योंकि ये थोड़ी मुझे अच्छी लगी दिखने में। और ये है स्टोन्स, ये स्टोन्स तो आपको कॉमनली कहीं पे भी मिल जाएंगे, लाइक कोई भी फॉरेस्ट एरिया हो, कोई भी कोई भी ज़मीन हो, आपको वहाँ पे ये स्टोन्स तो पड़े हुए मिल जाएंगे। तो हम इस स्टोन का इस्तेमाल करेंगे इस वीडियो में। कोई अलग से हम कॉस्टली स्टोन नहीं लाएंगे, जैसे कि लावा रॉक या फिर कोई फैंसी स्टोन, हम यही स्टोन का इस्तेमाल करके बनाएंगे। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रही है कि मेरा driftwood अभी फ्लोट कर रहा है, तो मुझे उसको एक स्टोन के साथ अटैच करना ही होगा। तो सबसे पहले मैं ये वाली Sand ऐड करूंगा क्योंकि प्लांट्स को थोड़ा डार्क रूट्स पसंद है। अगर डार्क substrate रहेगा तो रूट्स उसमें चल, आसानी से चले जाएंगे। तो मैं ऐड करूंगा फिर उसके बाद व्हाइट वाला substrate जो कि डार्क substrate के ऊपर आ जाएगा। तो जल्दी से इसे ऐड कर देते हैं।
जब भी आप Sand को यूज़ करो तो उसे वॉश करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ऐसी हालत हो जाएगी पूरा टैंक भर के सफ़ेद सफ़ेद या फिर जो भी कलर का substrate है उस कलर का हो जाएगा। मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, इसके दो रीज़न है। क्योंकि मुझे आपको बताना था कि बिना धोए ये substrate यूज़ करने पे कितना ज़्यादा गंदगी हो सकती है, और दूसरा जो कि मेरा टैंक में पानी था वो काफ़ी ज़्यादा गंदा था, तो मैं उसे फेंकने ही वाला था, तो उसमें मैंने यूज़ करके आपको बता दिया कि ये कैसा हो सकता है।
लेवलिंग के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ ये वाला पीस, आप कौन सा भी कार्ड यूज़ कर सकते हैं लेवलिंग के लिए। तो जल्दी से हम लेवलिंग कर देते हैं इसकी प्रॉपर। पीछे मैं थोड़ी ज़्यादा हाइट रखूंगा और सामने कम, क्योंकि पीछे हम लगाने वाले प्लांट्स और सामने कुछ नहीं रहेगा, इसलिए सामने बिल्कुल ही कम हाइट रखना चाहिए।
लेवलिंग में आपको अपने व्यू के तरफ बहुत ही ज़्यादा कम हाइट रखनी होती है और बैक साइड में ज़्यादा हाइट रखनी होती है, तो इससे टैंक भी अच्छा दिखता है।
तो लेवलिंग का काम हो चुका है, अब बस हमें ऐड करना है driftwood और प्लांट्स। driftwood को मैं स्टिक करके रख चुका हूं, आपको मैं दिखा देता हूं कि वो कैसा दिख रहा है। तो मैं इसको स्टिक करके रख चुका हूं और ये कुछ ऐसा दिख रहा है स्टोन को, क्योंकि हमारा बहुत ज्यादा टाइम जाएगा अगर हम इंतजार करेंगे ये सिंक होने का। ये सिंक जल्दी नहीं होता है तो काफी दिन लग जाते हैं, इसलिए मैंने स्टिक करके रखा है। हम ऐसे ही ऐड कर देंगे अंदर इस स्टोन के साथ।
तो जैसे तैसे मैं इसे प्लेस करने रख देता हूँ। ये कुछ ऐसा आएगा जो कि हमने पहले डिज़ाइन देखा था, बिल्कुल ऐसा ये स्टोन इधर पे बैठ जाएगा और हमारा driftwood कुछ ऐसा दिखने लगेगा। यहाँ पे थोड़ा सा मुझे हाइट देनी पड़ेगी बिकॉज ये स्टोन बिल्कुल एयर में और ये निकल के गिर सकता है, इसलिए यहाँ पे नीचे थोड़ी सी हाइट हमें देनी पड़ेगी स्टोन के सपोर्ट के लिए। तो driftwood तो हमारा लग चुका है। अब बारी है हमारे दूसरे स्टोन की, जो कि मैं दो स्टोन लाया था, एक तो हमारा इसमें यूज हो चुका है, अब बचा कुछ ये स्टोन है, तो इसे भी हम कहीं लगा देंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने प्लेस कर चुका हूँ दूसरा स्टोन और ये वाला हमारा पहला स्टोन जो कि driftwood के साथ है। तो बस इतना ही लेआउट है हमारा अभी के लिए। आगे चल के अगर हमें कुछ चेंजेस करना है या फिर एक्स्ट्रा कुछ driftwood या फिर स्टोन्स लगाने तो हम वो लगा सकते हैं, बट अभी के लिए मैं ये लेआउट इतना ही रख रहा हूँ। अब बारी है हमारे प्लांट्स के लगाने की। तो जैसे कि मैंने कहा था, हमारे प्लांट्स को लगाने के लिए मैं इसमें से प्लांट्स लूंगा जो कि है hydrophila deformis और वो पीछे वाला प्लांट जो कि काफी अच्छा बड़ा और अच्छा लीव्स है उसका। तो हम ये दो प्लांट्स यूज करके इसमें लगाएंगे। तो जल्दी से मैं इसमें के प्लांट्स कट कर दूंगा और एक प्लांट हम यूज करेंगे जो कि है ये वाला, ये इसे बोलते हैं फॉक्सटेल या फिर guppy ग्रास भी बोला जाता है इसे। तो हम ये भी यूज करेंगे driftwood पे लगाने के लिए, बट ये बाद में यूज करेंगे, पहले हम ये वाले प्लांट्स लगा देंगे हमारे न्यू वाले aquarium में।
ये जो भी प्लांट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ इनको CO2 की और लाइट की बहुत ही कम ज़रूरत है।
तो अब बारी है हमारे प्लांट्स लगाने की। तो गाइस जैसे ही प्लांट्स मैंने इसमें रख दिया, बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है हमारा aquarium. तो एक एक करके मैं इन्हें प्लांट करने लग जाता हूँ। मैंने कुछ प्लांट ली है, अगर बाद में लगे तो हम फिर से ले लेंगे। वैसे तो इसमें स्नेल्स बहुत ही ज्यादा चिपक के आ चुके हैं, पर कोई बात नहीं, हम वैसे ही लगा देंगे।
वैसे तो मेरे पास कोई स्पेशल टूल नहीं है प्लांट्स को लगाने के लिए, जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ अपना हाथ होल करके लगाने में। इसमें कोई soil नहीं है तो यहाँ पे ये बहुत ही आसानी से लग जाएंगे। अगर मैं होल कर भी दूंगा तो कोई soil ऊपर आने वाली नहीं है और हमारे पानी को गंदा बिल्कुल भी नहीं करने वाली।
तो यार प्लांट्स लगाने के बाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है हमारा टैंक, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने hydrophila deformis लगाए हैं और यहाँ पे हमारे बैकग्राउंड प्लांट्स हैं दो, और अभी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखने लग चुका है हमारा टैंक। अब बारी है इसमें पानी भरने की। पानी भर के मैं दिखा देता हूँ कि कैसा लग रहा है हमारा फाइनल लुक।
ये जो भी प्लांट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ इनको soil की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये substrate में ही अपना रूट्स लगा लेते हैं।
और इन प्लांट्स को CO2 की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप CO2 use करते हैं तो वो बहुत ही अच्छी बात है, उससे पत्ते थोड़े थिक हो जाएंगे, बट बिना CO2 के भी ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ ले लेते हैं। तो ये है हमारा फाइनल लुक पानी भरने के बाद, बट ये फाइनल नहीं होगा क्योंकि अभी इसमें बहुत सारे चेंजेस होंगे। हम इसको कम से कम 4 या 5 दिन ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसमें जो भी बैक्टीरिया या केमिकल्स रहे वो ऊपर आ जाए। और हमें कुछ वाटर चेंजेस भी करने होंगे क्योंकि इसमें की Sand थोड़ी सी डस्टी है, तो इसे भी साफ करना होगा। तो 5 दिन बाद हमारी टैंक की हालत कुछ ऐसी है। हम इंटेंसिव लाइट दे चुके हैं इस टैंक को लगातार 5 दिन के लिए। इसकी पूरी की पूरी सरफेस हो चुकी है स्किम और हम इसे निकालेंगे कंटेनर की मदद से क्योंकि हमारे पास कोई एक्टिव स्कीमर तो है नहीं। जस्ट इसे कंटेनर से निकालने से ये पूरी तरीके से निकल जाएंगी और हमारी क्लियर हो जाएंगी सरफेस। तो हमारी सरफेस की सफाई तो कंप्लीट हो चुकी है, बट हमारे बॉटम की सफाई अभी नहीं हुई है। तो मैं जैसे ही अपने driftwood को देखता हूँ तो मुझे कुछ चिपकू चिपकू सा पदार्थ दिखता है हमारे driftwood पे। ये नॉर्मली लकड़ियों पे आ जाता है जब वो फर्स्ट टाइम पानी में डिप की गई हो। ये चीज़ बिल्कुल भी हार्मफुल तो नहीं है, बट आप इसे कोई काड़ी या फिर कुछ स्टिक के मदद से इसे निकाल सकते हैं और ये फिल्टर में चला जाएगा अगर आप फिल्टर लगाएंगे एक बार तो। बाकी हमारे टैंक में मुझे लगता है हमारे प्लांट्स तो सेट हो चुके हैं क्योंकि मैं देख सकता हूं कि ऊपर शूट्स आ रहे हैं, न्यू लीव्स आ रहे हैं बिल्कुल ही अच्छे से। जैसे कि आप hydrophila deformis को देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये ग्रोथ ले रहा है। और हमारे बैकग्राउंड प्लांट्स भी कुछ कुछ न्यू लीव्स निकाल रहे हैं, जैसे कि आप ये वाला देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो हमारे newtank में बेनिफिशियल बैक्टीरिया ऐड करने के लिए मैं पानी ले रहा हूँ हमारे ओल्ड वाले टैंक से। मैं हमारे ओल्ड वाले टैंक का 30% पानी इसमें डाल दूंगा, फिर इसमें कुछ न्यू वाटर भी ऐड कर दूंगा। जल्दी से मैं इस बेनिफिशियल बैक्टीरिया वाले पानी को निकाल देता हूँ क्योंकि हमारे फिशेस भी यहाँ पे सेट हैं और यही फिशेस हम यूज़ करेंगे हमारे न्यू वाले टैंक। मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और ये थोड़े से मार्क रहते हैं पानी के जो कि हमें साफ करना होता है, नहीं तो बाद में बहुत ज़्यादा बुरे दिखने लगते हैं। तो अभी के लिए ये सेटअप ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अब बारी है इसमें फ़िल्टर लगाने की। तो मैं फ़िल्टर ले लेता हूँ जो कि मेरे पास है Sponge Filter, और वो उसकी मोटर मेरे पास है जो कि बहुत ही ज़्यादा खच्चड़ और पुरानी है और ये आवाज़ भी करती है। तो कोई बात नहीं, मैं इस पर अपडेट ज़रूर कर दूंगा कोई न्यू मोटर या फिर हम टॉप अप फिल्टर लाएंगे हमारे टैंक के लिए।
यार मैंने मोटर ऑन कर दी है, अब बारी है इस Sponge Filter को हमारे टैंक में डालने की। राइट, तो थोड़ा सा एडजस्टमेंट करने के बाद मैं जैसे तैसे अपने Sponge Filter को स्टोन के पीछे हाइड कर चुका हूँ और वो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि हमारा ये फिल्टर है और हमारे व्यू के मिडल में भी नहीं आ रहा है, क्योंकि पहले जब मैं यहाँ पे अपना Sponge Filter लगाया था तो हमारा व्यू थोड़ा सा ख़राब हो रहा था, बट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक दे रहा है हमारा टैंक। तो फाइनली हमारा newtank बन के तैयार हो चुका है। मैंने जैसे सोचा था वैसे ही हमारा Sponge Filter की मशीन थोड़ा सा ज़्यादा आवाज़ कर रही है, बट दैट्स फाइन। मैं कुछ दिनों में इस पे हैंग ऑन फिल्टर ला दूंगा तो वो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगा और वो वेव्स भी रिलीज़ कर देगा जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। तो अब टाइम है हमारा फिशेस को रिलीज़ करने का। मैंने दो betta Fish चूज़ किए हैं, फीमेल betta Fish इसमें रिलीज़ करने के लिए, और वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिखेंगे इस टैंक में। तो जल्दी से मैं उन्हें ले लेता हूँ और इसमें रिलीज़ करता हूँ। तो इस टैंक को सेटअप हुए कुछ दिन हो चुके हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इस खाली खाली टैंक को भरा जाए। तो मैंने तीन molly fish भी इसमें ऐड कर दिए। ये तीनों भी molly fish प्रेग्नेंट है और ये बहुत ही जल्दी बच्चे देने वाली है। तो उन फिशेस को ऐड करने के बाद हमारा टैंक काफ़ी परफेक्ट दिख रहा है और हमारा पानी भी क्रिस्टल क्लियर दिख रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना कि हमारा न्यू fishtank कैसा दिख रहा है। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।